आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ barfi की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान है इसे घर पे बनाना और एकदम बाज़ार जैसी हलवाई स्टाइल में बनाएंगे। एकदम मैंने यहाँ पे अब पूरे सीक्रेट्स बताए हैं कि कैसे आप एकदम परफेक्ट barfi बना सकते हैं और इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं सुषमा आपका Sushma ki Rasoi में स्वागत करती
तो barfi बनाने के लिए यहाँ मैंने दो लीटर फुल फैट मिल्क लिया है और इसको आपको किसी मोटे तले के बर्तन में चढ़ाना है। यहाँ मैंने लोहे की कढ़ाई में इसको चढ़ाया हुआ है। हलवाई अक्सर इसी ऐसी बड़ी बड़ी कढ़ाई में बनाते हैं। तो यहाँ पे इसे हमें कंटिन्यूसली चलाना है और एक बॉईल देना है। तो बॉईल यहाँ पे आ चुका है और हाफ़ कप यहाँ पे मैं चीनी डाल दूँगी। अब यहाँ पे चीनी को भी अच्छे से मिला लेना है। चीनी अच्छे से जब मिल जाएगी इसमें तब मैं बताऊँगी आगे आपको क्या करना है। तो चीनी अच्छे से मिल गई है और यहाँ मैंने डेढ़ चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया हुआ है। आप इसकी जगह अरारोट भी ले सकते हैं। इसे हम पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हम क्यों डाल रहे हैं? ये हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि जब हम barfi बनाते हैं, खोया बनाते हैं तो उसमें दाने आ जाते हैं और वो टेक्सचर नहीं आता है बाज़ार जैसा। तो ये हम इसीलिए डाल रहे हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद फिर हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। तो ये देखिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा डाल रही हूँ, फिर मिला रही हूँ। तो यहाँ पे ये सारा डाल देंगे और जैसे ही आप इसका घोल डालेंगे तो दूध जो है वो फटाफट से गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। तो बस यहाँ पे आपको चलाते रहना है और मिल्क को एकदम गाढ़ा करते जाना है, इसको रिड्यूस करना है। ये देखिए मिल्क जो है वो गाढ़ा होना शुरू हो गया है। तो बस इसका जो ये साइड में जो ये देखिए मलाई जो जम रही है इसको हमें अंदर करते जाना है इस तरीके से। तो तभी तो हमारी एकदम मलाईदार barfi बनेगी। और ये देखिए दूध गाढ़ा होते जा रहा है, एकदम इसे हमें गाढ़ा कर देना है। एकदम ये आ, डो की फॉर्म में आ जाएगा भूनते भूनते एकदम लगातार। ये देखिए बिल्कुल भी इसमें कोई दाने नहीं हैं, ये सब कमाल है कॉर्नफ्लोर डालने का। तो बस अब जब ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाए तब आपको लो फ्लेम पे इसको भुनना है, नहीं तो जो है barfi का रंग एकदम ब्राउन हो जाएगा। हाफ टी स्पून यहाँ पे मैंने छोटी इलायची का पाउडर डाल दिया है। इसको भी यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें केवड़ा जल भी डाल सकते हैं और चाहे तो रोज़ वाटर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे बस अब इसको देखिए, यहाँ मैं डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच यहाँ पे मैं देसी घी डाल दूँगी ताकि इसमें शाइन आ जाए यहाँ पे। तो बस क्योंकि हमने यहाँ पे फुल फैट मिल्क का यूज़ किया हुआ है तो इसमें ज़्यादा हमें फ़ैट डालने की ज़रूरत नहीं है। बस यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा शाइनिंग के लिए और टेस्ट भी बहुत बढ़िया आ जाएगा। तो बस इसको अच्छे से मिक्स करना है। और देखिए यहाँ पे ये जो दूध है गाढ़ा हो गया है, इसको मैं थोड़ा सा और गाढ़ा करूँगी। ये देखिए एकदम ये गाढ़ा हो चुका है। कैसे पता चले कि हो गया है?
जब इसको हम हाथ में उठा के इसे रोल करेंगे तो ये देखिए रोल हो जाएगा और ये चिपकेगा नहीं। तो हमारा जो डो है वो तैयार है बर्फ़ी जमाने के लिए। तो बस यहाँ पे अब इसको मैं एक ट्रे में निकाल लूँगी, चाहे तो थाली में निकाल लें। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा इसको ठंडा कर लेंगे, थोड़ा सा ये और टाइट हो जाएगा। अब थोड़ा सा देखिए यहाँ पे मैंने घी डाल दिया है ट्रे पे और अच्छे से इसको ग्रीस कर लेंगे। यहाँ मेरे पास ट्रे है, मैं ट्रे में जमा रही हूँ, आप थाली का थाली में भी जमा सकते हैं। तो बस यहाँ पे देखिए सारा मिक्सचर जो है वो निकाल लेंगे ट्रे में। तो सारा मिक्सचर को निकाल के हम यहाँ पे सेट करेंगे, इसको शेप दे देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं सारा मिक्सचर जो है वो निकाल चुकी हूँ। और यहाँ पे देखिए स्पैचुला पे थोड़ा सा घी लगा लेंगे ताकि ये चिपके नहीं और इसको सेट कर लेते हैं फटाफट से। तो यहाँ देखिए मैंने इसको सेट कर लिया है और इस पर अब मैं डाल दूँगी बारीक कटा हुआ यहाँ पे बादाम डाल दूँगी और इसको पिस्ता से यहाँ पे गार्निश करेंगे। देखिए यहाँ पे इस तरीके से आप चाहें तो इसको बिना ड्राई फ्रूट के भी बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा बाज़ार वाला लुक चाहिए तो यहाँ पे ड्राई फ्रूट डाल देते हैं और यहाँ पे पिस्ता भी डाल देते हैं। ये देखिए इस तरीके से पिस्ता भी डाल दें बारीक कटा हुआ। घर की बर्फ़ी है, एकदम शुद्ध है और बहुत ही सॉफ्ट है। तो इसको हम यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इस तरीके से दबा के सेट कर देते हैं ताकि ये ड्राई फ्रूट निकले नहीं। तो यहाँ मैंने देखिए इसको दबा के सेट कर दिया है और अब मैं यहाँ पे सिल्वर वर्क लगा ले रही हूँ। आपके पास है तो लगा लीजिएगा, नहीं तो कोई बात ही नहीं है, आप ऐसे भी इसको बना सकते हैं। तो यहाँ बस मैं इसको सेट करके रख दे रही हूँ रात भर के लिए। तो बस इसको बाहर ही छोड़ दीजिए, अच्छे से जम जाएगा ये। और ये देखिए सेट हो चुका है। तो मैं इसको थोड़ा सा पहले ही कट कर रही हूँ और ये देखिए देख सकते हैं कितना ये ज़्यादा सॉफ्ट बर्फ़ी बनके तैयार हुई है। आप इसको बहुत देर तक भी रख सकते हैं, पूरी रात रख सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया बर्फ़ी बनके तैयार होती है। आपको इसको फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है जमाने के लिए, बाहर छोड़ दीजिए आठ से नौ घंटे के लिए या पूरी रात के लिए, तो ये फटाफट से जम के तैयार हो जाएगी और बिल्कुल बाज़ार वाला लुक आएगा। और अगर आप फ्रिज में रखते हैं तो क्या होगा कि जब इसको आप बाहर निकालेंगे तो इसमें से पानी आने लगेगा, तो वो चीज़ हमें नहीं चाहिए। तो बस यहाँ पे देखिए मैं इसको कट कर रही हूँ, मैंने इसको थोड़ा सा पहले ही निकाल लिया है सेट। देखिए अब मैं आपको दिखाती हूँ एक पीस। ये देखिए थोड़ा सा मैंने इसको जल्दी ही आ, क्या कहते हैं सेट होने से पहले ही काट दिया है आपको दिखाने के लिए। आप थोड़ी देर ज़्यादा रखेंगे तो आपकी बर्फ़ी एकदम परफेक्ट बनेगी। तो यहाँ देखिए इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं एकदम बाज़ार जैसा है और बहुत ही बढ़िया बना है घर पे। आप इस तरह से एक बार ज़रूर बर्फ़ी बना के ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक का बटन क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.